अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज हम बनाते हैं gajar ka juice, वो भी बिना जूसर के। अगर हमारे पास जूसर मशीन नहीं है तो हम ऐसे ही भी gajar ka juice बना सकते हैं। चलिए हम बताते हैं कैसे बनाना है। गाजर और अदरक और हरे धनिए का जूस। तो हमने लिया है एक मिक्सी का जार, जार के अंदर गया हरा धनिया, ये हमने धो लिया है, और गया इसके अंदर अदरक। चलिए अब काट लेते हैं गाजर को। आप चाहे मोटी पतली कैसी भी गाजर काटें, मिक्सी अपने आप इसको बारीक कर देगी। और गाजर का सीज़न चल रहा है, बहुत ही अच्छी गाजर आ रही है, तो इसलिए जूस पीना तो बहुत फ़ायदेमंद होता है, तो क्यों इसको मिस किया जाए। चलिए जूस बना लेते हैं। सभी गाजर को इसी तरह से हम काट लेंगे। ये देखिए मैंने सारी गाजर काट ली है। जो गाजर मोटी थी उसके बीच का पार्ट मैंने निकाल दिया है। तो गाजर मेरी बार में ज़्यादा हो रही है, इसलिए मैं इसको दो बार में निकालूंगी। चलिए गाजर को आधी निकाल लेते हैं, कम कर लेते हैं गाजर को। ये देखिए, चलिए इसके अंदर डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी, एक कप के करीब। ये देखिए, जिससे कि गाजर हमारी बारीक पिस जाए। चलिए इसको पीस लेते हैं। तो ये देखिए सारी गाजर को हमने इस तरह से पीस लिया है। अब इसको कर लेते हैं। ये हमने छन्नी ली है और भगोना, बस इसको हम छान लेंगे। तो बस इसको हम इस तरह से लेंगे छान। ये देखिए इसका रस निकलता जा रहा है। और आप चाहे तो इसके अंदर चकुंदर भी डाल सकते हैं और नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने चकुंदर और नींबू नहीं डाला। मैंने पिछली बार गाजर और चुकंदर का जूस बनाया था, इस बार मैंने खाली गाजर का जूस बनाया है। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताना कैसा लगा जूस का तरीका। ये देखिए बहुत ही आसानी से ही निकल जाता है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, ख़ासकर जिन लोगों में खून की कमी है उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आपके पास जूसर नहीं है तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इस तरह से भी हम जूस को निकाल सकते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा जूस निकल रहा है। इस तरह से सारे जूस को इसी तरह दबाते हुए निकाल लेंगे। गाजर का पूरा का जूस निकल गया है। इस तरीके से कितना ज़्यादा जूस निकला है। और आपको अगर इसमें चीनी पसंद है तो आप चाहें तो चीनी भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि चीनी की इसमें ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पसंद है तो आप जब गाजर को पीस रहे थे, जब आप गाजर को राउंड लगा रहे थे उसी टाइम में चीनी डाल लें। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं एक ग्लास के अंदर। ग्लास में डालेंगे हम थोड़ा सा काला नमक, और अगर आपको नींबू पसंद है तो आप इसके अंदर नींबू भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, तो बस ये देखिए कितने आसान तरीके से बिना चुकंदर के हमारा gajar ka juice बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगता है, बड़ा मज़ेदार ये जूस लगता है। आप इसको ज़रूर ट्राई करिए।